नीतीश कुमार जनता से कनेक्शन उनका टूट चुका है। मैंने पहले भी आपको बताया था, अब वो दो चार लोगों के बीच में सिमट के रह गए।
और अपने ही विधायक को ये कह रहे हैं कि अब षड्यंत्र रच रहे हैं आप लोग, पार्टी तोड़ने की बात कर रहे हैं और किसी सीनियर नेता उन्हीं की पार्टी की तरफ इशारा कर रहे हैं कि यही व्यक्ति हो सकता है जो पार्टी तोड़ेगा।
अब किसको किसको वो जेल भेजेंगे? जनता दल यू के कितने लोग भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में हैं, उन्हें अच्छी तरह पता है। और वो संपर्क में क्यों हैं वो जो जन जदयू के नेता हैं, ये भी उनको पता है। पटना में बैठकी के बाद से ही आए दिन आप देख रहे हैं mahagathbandhan की क्या हालत हो रही है। तो इनके जो लोग हैं, जो जिन्हें सही में चुनाव में जनता के बीच में जाना है, वो तो फैसला ले चुके हैं कि भाई मुझे कहाँ जाना है, किसके साथ जाना है। जो बड़ी पार्टी है वो उनके साथ है, वो जल्दी से अपना सीएम का कुर्सी छोड़ें और जो बड़ी पार्टी उनके साथ है उसे कुर्सी सौंपें, ताकि जनता को भी ये लगे कि जो बड़ी पार्टी है वो मुख्यमंत्री बन के बैठा है। भारतीय जनता पार्टी का एक ही प्लान है, जनता की आवाज़ उठाना, सदन से लेके सड़क तक हम जनता के साथ हैं और हम चुनाव में जाएंगे। जनता का, का फैसला हमेशा हमें मंजूर रहा है और हम हमेशा अपने कामों में लगे रहते हैं, परिणाम जनता के ऊपर छोड़ देते हैं।
bihar विधानसभा के मानसून सत्र का आज पहला दिन था और जमकर बवाल हुआ है। जो सर्वदलीय बैठक mahagathbandhan की हुई है उसमें नीतीश कुमार अपना आपा खो दिए हैं, ये खबरें आई हैं। सुनील सिंह से नोकझोंक हुआ है, सुनील सिंह को BJP ज्वाइन करने के बारे में कहे हैं नीतीश कुमार। उन्होंने कहा है कि लोकसभा का चुनाव सुनील सिंह BJP के टिकट पर लड़ेंगे और इसके बाद अपने कई सीनियर विधायक की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने चेतावनी दी है कि अगर आप पलटी मारते हैं, अगर आप अपना दल बदलते हैं तो आप पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। जेल तक जाने की नसीहत दिए, दिया गया है नीतीश कुमार के द्वारा। अब इस, इस बीच सवाल ये उठ रहा है कि सम्राट चौधरी BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं, मुखर तौर से इस बात को बार-बार दोहरा रहे हैं कि जदयू के कई विधायक हमारे संपर्क में हैं, तो क्या नीतीश कुमार ने इस पर आज मुहर लगा दिया? Amit Singh BJP के नेता हैं, इनसे हम इस पे चर्चा करेंगे। सर, क्या नीतीश कुमार इस पर मुहर लगा दिया आज?
देखिए, नीतीश कुमार जनता से कनेक्शन उनका टूट चुका है। मैंने पहले भी आपको बताया था। अब वो दो चार लोगों के बीच में सिमट के रह गए। अब किसको किसको वो जेल भेजेंगे? जनता दल यू के कितने लोग भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में हैं, उन्हें अच्छी तरह पता है। और वो संपर्क में क्यों हैं वो जो जन जदयू के नेता हैं, ये भी उनको पता है। जनता से अब उनका कोई सरोकार रहने गया है। अराजकता, अफसरशाही, भ्रष्टाचार और गैर कानूनी कामों से उन्होंने समझौता कर लिया है। अब समझौता समझौतावादी हो चुके हैं वो और जनता से उनका पूरी तरह कनेक्शन टूट गया। आने वाले चुनाव में उनको पता है कि कितने लोग उनके साथ हैं और कितने लोग उनके साथ नहीं।
क्या लग रहा है सर, जिस तरह नीतीश कुमार आज आपा खोए और अपने ही विधायक को ये कह रहे हैं कि अब षड्यंत्र रच रहे हैं आप लोग, पार्टी तोड़ने की बात कर रहे हैं और किसी सीनियर नेता उन्हीं की पार्टी की तरफ इशारा कर रहे हैं कि यही व्यक्ति हो सकता है जो पार्टी तोड़ेगा।
जब जब वो राजगीर जाते हैं उनको अपनी पार्टी टूटती हुई नज़र आती है। जब जब वो इस तरह का कुछ ख्यालात पुलाव पकाते हैं वो गुमराह करने की कोशिश करते हैं। वो गठबंधन के एक छोटे पार्टी के रूप में है, जो बड़ी पार्टी है वो उनके साथ है। वो जल्दी से अपना सीएम का कुर्सी छोड़ें और जो बड़ी पार्टी उनके साथ है उसे कुर्सी सौंपें, ताकि जनता को भी ये लगे कि जो बड़ी पार्टी है वो मुख्यमंत्री बन के बैठा है।
मतलब BJP भी चाहती है कि यह फाइट सीधा राजद से हो, नीतीश कुमार बीच से हट जाए।
अब नीतीश कुमार कोई प्रासंगिक रह ही नहीं गया है ना जनता के बीच। जब जिनका जनता से कनेक्शन टूट गया है उनके बारे में अब क्या, क्या कहना आपको।
लेकिन 23 जून तक सब कुछ सही चल रहा था। 23 जून को bihar में विपक्षी एकता की बैठक होती है, नरेंद्र मोदी के खिलाफ 15-15 दल एक साथ आ जाते हैं और 24-25 तारीख से फिर खेल बिगड़ना शुरू हो जाता है।
देखिए, विपक्षी एकता तो ये मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये अपनी सरकार बचाने की, अपने अपने विधायकों का, अपने एमपी सांसद लोगों को गुमराह करने की एक साजिश थी कि भाई आप मेरे साथ रहो, अगले इलेक्शन में हम लोग भारत सरकार में बनेंगे, मैं प्रधानमंत्री बनूंगा और आप सब मंत्री बनोगे। तो वो चीज़ें ढकोसलाबाजी समाप्त हो गई। पटना में बैठकी के बाद से ही आए दिन आप देख रहे हैं mahagathbandhan की क्या हालत हो रही है। तो इनके जो लोग हैं, जो जिन्हें सही में चुनाव में जनता के बीच में जाना है, वो तो फैसला ले चुके हैं कि भाई मुझे कहाँ जाना है, किसके साथ जाना है, जनता के साथ मुझे रहना है तो मुझे कहाँ जाके बैठना है।
अच्छा, BJP के ऊपर जो ये आरोप लगता है सर, बार बार पार्टी तोड़ देते हैं आप लोग। अभी महाराष्ट्र में सवाल सुन लीजिए, महाराष्ट्र में सर एनसीपी के अजीत पवार आपके साथ आ गए, कई विधायकों को लेकर आ गए। अब आज नीतीश कुमार अपनी पार्टी को तो हड़का ही है, सुनील सिंह के ऊपर इतने आक्रामक क्यों हो गए कि अमित शाह से मुलाकात हुई है?
देखिए उदित जी, जब जो भी कोई नेता होगा जिसे जनता से सरोकार है, वो अपने क्षेत्र में जाते हैं, अपने क्षेत्र के लोगों से बात करते हैं, तो वो निर्णय पे आते हैं कि उन्हें किस तरफ रहना है, कहाँ जाना है, किस तरफ क्या करना है। महाराष्ट्र में भी यही हुआ, एनसीपी को अपनी ज़मीन खिसकते हुए नज़र आ रही थी, उसे पता था कि अगले चुनाव में हम साफ हो जाएंगे, इसलिए उन्होंने ये फैसला लिया कि नहीं, हम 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 अपने आप को बचाना है, अपने अस्तित्व को बचाना है, तो मुझे एक अलग पार्टी बना के या अलग ये करके भारतीय जनता पार्टी के साथ जाके जनता के हित में काम करना ही होगा।
क्या आरोप जो लगाया जा रहा है नीतीश कुमार की तरफ से, सच में क्या BJP कुछ अलग प्लान कर रही है bihar को लेकर?
भारतीय जनता पार्टी का एक ही प्लान है, जनता की आवाज़ उठाना, सदन से लेके सड़क तक हम जनता के साथ हैं और हम चुनाव में जाएंगे। जनता का, का फैसला हमेशा हमें मंजूर रहा है और हम हमेशा अपने कामों में लगे रहते हैं, परिणाम जनता के ऊपर छोड़ देते हैं।
24 लोकसभा का पहले मान लिया जाए अमित जी की कोई बड़ा परिवर्तन bihar में भी राजनीतिक तौर पर नहीं होगा, मतलब BJP की तरफ से?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी हमेशा तैयार है। अराजक सरकार कुर्सी छोड़े और जनता के बीच जाए, भारतीय जनता पार्टी तैयार है उनसे निपटने को।
चलिए, तो BJP के नेता Amit Singh हमारे साथ बात कर रहे थे। आज bihar में जो हलचल हुई है, जो राजनीतिक सरगर्मियां बढ़ी हैं, और इसके बाद आपको बताएं कि विजय चौधरी जो हैं उनके आवास पर जदयू के सभी विधायकों की बैठक चल रही है और बजाबते उनका फोन तक सीज कर लिया गया है। और ऐसा ही दृश्य राजद विधायकों के साथ भी दिखा जब तेजस्वी के आवास पर उनकी बैठक हुई। फिलहाल इस खबर में इतना ही, आप बने रहिए The Bihar Top के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।